हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नरेंद्र और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं YouTube channel account sure solution में। आज का अपना टॉपिक है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आज के टॉपिक में मैं आपके लिए बताऊंगा Busy Softwere का जो नया अपडेट आया है busy 21 4.2। तो दोस्तों इसमें क्या नया अपडेट आया है ये एक एक करके डिस्कस करेंगे। इसमें जो मेन अपडेट आया है इसके बारे में मैं आपके लिए बता देता हूँ। तो दोस्तों जो फर्स्ट जो अपडेट है FSSAI number यानी लाइसेंस नंबर है, वो अब आपके बिल पे आपको Print Out करना है और आपका और आपकी पार्टी का दोनों का आपको FSSAI licence number आपको एंटर करना है। तो इसको कहाँ से आपको अनेबल करना है, तो फर्स्ट आपको जैसे एडमिनिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक करना है, Configuration पे आपको क्लिक करना है, फीचर्स ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे इन्वेंट्री का जो ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक करना है। अब आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे पहले ये ऑप्शन नहीं था, maintain FSSAI licence number, तो यहाँ से इसको टिक मार्क करना है और जो भी आपका नंबर है वो आपको लिख देना है। जैसे मैंने एग्जांपल के लिए one two three four five six मैंने लिख रखा है। आपका जो भी FSSAI जो भी लाइसेंस नंबर है वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। एंटर करने के बाद यहाँ से कर देना है आपको सेव। इस ऑप्शन को आप जैसे अनेबल करते हो, ये तो आपकी Company का नंबर है। अब आप जैसे पार्टी के अंदर एंटर करना चाहते हो, जैसे पार्टी के अंदर एंटर करने के लिए आपको एडमिनिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक करना है, मास्टर पे आपको क्लिक करना है और जैसे आपकी जो भी पार्टी है उसको आप मॉडिफाई करोगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन ऐड कर दिया गया है FSSAI licence number. जो भी आपका लाइसेंस नंबर है आपकी पार्टी का वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। एंटर करने के बाद यहाँ से कर देना है सेव। अब ये तो आपने आपकी Company और आपकी पार्टी दोनों का आपने नंबर एंटर कर दिया है। अब देखते हैं इसका Print Out पे क्या प्रिंट होता है या नहीं होता है। अगर प्रिंट होता है तो सही है, नहीं तो आपको बिल की Configuration आपको करनी होगी। तो अपार प्रोविजन स्टोर का मैं एक बिल बना के आपके लिए बता देता हूँ कि ट्रांजैक्शन पे मुझे क्लिक करना है, ऐड पे क्लिक करना है और यहाँ पे सात दस डेट एंटर और यहाँ पे मैंने पार्टी का नाम लिखा। इसके बाद कोई सा भी Item मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने सेलेक्ट किया ट्वेंटी क्वांटिटी और यहाँ से जैसे मैं F2 करूँगा, F2 करने के बाद कैश या क्रेडिट सेलेक्ट किया। इसके बाद जैसे सेव करके एक बार इसका मैं प्रिंट प्रीव्यू आपके लिए दिखा देता हूँ। दोनों Company का कंपलसरी है, तो यहाँ स्टैंडर्ड जो Format है यहाँ पे मैंने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद अब आप देख पा रहे हो कि आपकी जो पार्टी है जिसका FSSAI licence number आपके सामने प्रिंट हो रहे हैं और ये जो आपकी Company का और आपकी पार्टी का, तो आपकी Company और आपकी पार्टी का नंबर इस तरीके से आपको लिखना है। तो दोस्तों अगर आपका पुराना वर्जन है तो उसमें ये ऑप्शन नहीं आएगा। नेक्स्ट जो अपडेट आया है इसमें क्या हुआ है दोस्तों, पहले आप लोग जो बिल बनाते थे, बिल बनाते समय आपके पास Last Five Transtion का जो ऑप्शन आता था तो वो कहाँ पे आता था और उसमें क्या बदलाव किया गया है। तो जैसे आप एडमिनिस्ट्रेशन पे क्लिक करोगे, Configuration पे आप क्लिक करोगे, फीचर्स ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे, यहाँ पे इन्वेंट्री का जो ऑप्शन है, यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि show last transaction during sales, यहाँ पे फाइव ट्रांजैक्शन आते थे, लेकिन अब यहाँ पे आप आपके हिसाब से कर सकते हो, ट्वेंटी कर सकते हो या फिफ्टी कर सकते हो, जितना भी चाहे जितना आप कर सकते हो, ताकि आप बिल बनाते टाइम पे आपको पता चल जाएगा कि इस पार्टी को जैसे दस बिल गए थे और दस में ये Item गया था तो क्या-क्या रेट गया था, तो यहाँ से आप पता कर सकते हो। अगर आप इस ऑप्शन का यूज करते हो तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से यहाँ पे क्वांटिटी एंटर कर सकते हो कि जैसे आप ट्वेंटी कर सकते हो, आपके हिसाब से जितना भी आपको लगे उतना आप कर सकते हो। तो ये भी, ये जो नया अपडेट आया है फोर पॉइंट टू, इसमें ये अपडेट आया है, तो इसका भी आप बेनिफिट ले सकते हो। नेक्स्ट जो इसका अपडेट आया है, तो दोस्तों एक बार मैं आपके लिए इसका जो अपडेट आया है उसका पीडीएफ आपके लिए दिखा देता हूँ। फोर पॉइंट टू में कुछ चेंज किए हैं, तो ये एक जो अपने सर्विस का एक्साइज सर्विस का जो ऑप्शन था पहले डिसेबल कर दिया था, फिर उसके बाद वापस से अनेबल कर दिया है। और इसके बाद इसमें जो फोर पॉइंट वन में जो अपडेट आए हैं, तो दोस्तों ये जो नया अपडेट आया है आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे जो दो मेन जो ऑप्शन है उसके बारे में मैंने आपके लिए बता दिया है। यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि सेंडिंग बल्क ईमेल, यानी आप बल्क में ईमेल भी आप भेज सकते हो। इसके बाद जो नेक्स्ट है feeding B to B expenses register type to party wise composition dealer, तो ये जो भी ऑप्शन है इसका भी आप बेनिफिट ले सकते हो। तो दोस्तों ये जो नया वर्जन आया है इसको आप अपडेट करके और ये जो मैंने आपके लिए बताया है इन ऑप्शनों को आप इम्प्लीमेंट कर सकते हो और आप अपने Busy Softwere को अपडेट कर सकते हो। Busy Softwere की अपडेट की मैंने काफ़ी वीडियो बना रखी है। Busy Softwere Update करने का सिंपल तरीका है, आपको क्या करना है ये भी मैं आपके लिए बता देता हूँ कि आपको अपना सॉफ्टवेयर अपडेट करने के लिए यहाँ पे हेल्प पे आपको क्लिक करना है, लेकिन उसके लिए आपका बिजी बी एल एस अपडेट होना चाहिए। इसकी मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखी है कि बिजी बी एल एस अगर आपका अपडेट होता है तो आपको क्या-क्या फ़ायदे आपको मिलते हैं। तो यहाँ पे हेल्प पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन है चेक बिजी अपडेट्स, इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो अभी जो मेरा करंट वर्जन है और लेटेस्ट वर्जन है फोर पॉइंट टू है, आपके पास पुराना वर्जन होगा, यहाँ से फाइलें डाउनलोड करनी है, दोनों फाइलें, फुल सेटअप आपको नहीं करना है। इसके बाद आपकी जो फाइलें हैं यानी आपकी फाइलें आपके सामने डेस्कटॉप पे नज़र आएगी, जो कि ये देख पा रहे हो कि फर्स्ट जो फाइल है, सेकंड जो फाइल है, ये आपको एक एक करके इंस्टॉल करनी है। इंस्टॉल करने के बाद आपका Busy Software Update हो जाएगा। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि आपकी ये दोनों फाइलें अपडेट करने से पहले आपका Busy Softwere क्लोज होना चाहिए, आपको इसको ओपन नहीं रखना है तो डेटा करप्ट होने का चांसेज रहता है। एक अक्टूबर से नया सिस्टम चालू हुआ है कि आपकी फर्म का PAN No आपके Print Out पे होना कंपलसरी है। तो दोस्तों आपकी फर्म का और आपकी पार्टी का, यानी अगर आपकी पार्टी का कोई भी बिल जैसे आप बनाते हो, बनाने के बाद उसका जीएसटी नंबर है, जीएसटी नंबर है तो उसका PAN No भी उसमें ही रहता है। लेकिन गवर्नमेंट का जो रूल आया है एक दस दो हज़ार इक्कीस से आपको आपकी Company का और आपकी पार्टी का separate PAN No bill pay print out होना कंपलसरी है। तो इसकी Configuration आपको किस तरीके से करनी है, तो पहले एक बिल मैं आपके लिए बता देता हूँ कि यहाँ पे जैसे एक बिल मैंने बनाया था, इसको प्रिंट प्रीव्यू करके दिखा देता हूँ। और यहाँ पे कोई भी जीएसटी वाली जो पार्टी है वो मैंने सेलेक्ट कर ली है। सेलेक्ट करने के बाद बालाजी मोटर्स, यहाँ से इस बिल को कर दिया मैंने सेव। सेव करने के बाद जैसे मैं इसका प्रिंट प्रीव्यू चेक करूँगा, यानी मुझे इस पे क्या-क्या दिखाई देता है। अब आप देख पा रहे हो कि इसमें जो मेरी Company है, यानी Account Sure Solution जो Company है, इसका PAN No इसमें नज़र नहीं आ रहा है। और दूसरा ये जो मेरी पार्टी है, पार्टी का भी PAN No इसमें नज़र नहीं आ रहा है। तो इसको कैसे आपको Print करना है, तो इसकी Configuration आपको किस तरीके से करनी है, ये भी मैं इस वीडियो में आपके लिए बताऊंगा। तो यहाँ से आपको इसको क्लोज करना है। क्लोज करने के बाद यहाँ पे आपको अल्ट एफ आपको प्रेस करना है। इसके बाद आपको किस में जाना है, इनवॉइस डॉक्यूमेंट प्रिंटिंग स्टैंडर्ड पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे Sales इनवॉइस पे आपको क्लिक करना है। जो भी आपकी Company है, यानी प्रिंट Company पेन, तो यहाँ पे आपको वाई करना है, यानी आपकी जो Company का जो PAN No है उसको Print करने के लिए आपको यहाँ पे वाई करना है। वाई करने के बाद नेक्स्ट जो प्रिंट पार्टी डिटेल्स, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये जो प्रिंट पेन का जो ऑप्शन है, यानी आपकी जो पार्टी है, पार्टी का जो भी PAN No है वो ऑटोमेटिक पिक होके और यहाँ से आपको इस पे टिक मार्क करना है, यहाँ से कर देना है ओके। ओके करने के बाद यहाँ से कर देना है आपको सेव। सेव आप जैसे ही कर देते हो, अब एक बार और भी मैं आपके लिए बता देता हूँ कि जैसे आप बिल का Print Out आप चेक करोगे तो अब आपको क्या देखने को आपको मिलेगा।
तो दोस्तों अब आपकी जो Company है उसका पेन लिखा हुआ आ रहा है, लेकिन PAN No इसमें नहीं है। और आपकी जो पार्टी है, पार्टी का तो इसमें PAN No पिक कर लिया है, लेकिन अब आपकी Company का PAN No आपको लिखना है, तो कहाँ से आपको लिखना है? तो दोस्तों PAN No के लिए आपको क्या करना है, आपकी Company है उसको मॉडिफाई आपको करना है, यानी इसको एडिट करना है। Company को एडिट करने के लिए आपको Company पे क्लिक करना है, एडिट Company पे आपको क्लिक करना है और जैसे ही यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे ऑप्शन है आईटी PAN No, तो यहाँ पे आपका जो भी PAN No है वो आप एंटर कर सकते हो। जैसे एग्जांपल के लिए मैं 1 2 3 4 5 6 कर देता हूँ। जो भी आपका सही PAN No है वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। एंटर करने के बाद यहाँ से कर देना है आपको सेव। जैसे आप इसको सेव कर देते हो, सेव करने के बाद अब मैं आपके लिए दोबारा से प्रिंट प्रीव्यू दिखा देता हूँ कि जैसे आप किसी भी बिल को अगर मॉडिफाई करते हो, जिस पार्टी को आपने जीएसटी वाली पार्टी को माल बेचा है, और अब इस बिल को मैं प्रिंट प्रीव्यू करके आपके लिए दिखा देता हूँ कि यहाँ पे अब जो आपकी Company है और आपकी पार्टी है, यानी आपकी Company का PAN No अभी जो मैंने लिखा है 1 2 3 4 5 6, आपका जो भी एक्चुअल में सही PAN No है वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। आपकी पार्टी का PAN No भी यहाँ पे लिखा हुआ है। तो दोस्तों बहुत से लोग कहेंगे कि सर हमारा तो जीएसटी नंबर के अंदर ही PAN No लिखा हुआ है, तो इसमें क्या है, आपको सेपरेट दिखाना जरूरी है, यानी आपका जो PAN No है सेपरेट PAN No का ऑप्शन आना चाहिए, PAN No लिखा हुआ आना चाहिए। और ऐसे ही आपकी Company का जीएसटी नंबर तो यहाँ पे लिखा हुआ है, लेकिन आपका जो PAN No है, PAN No सेपरेट होना चाहिए। तो ये कंपलसरी है 1/10/2021 से। तो अगर आपने इस Configuration को नहीं किया है तो आपको करना है। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों अगर आप Busy Softwere सीखना चाहते हो तो अपने चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए आपको बेल आइकन प्रेस करना है ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.